नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। इस रिपोर्ट में बात कर रही हूँ मैं हिमाचल चुनाव को लेकर। हिमाचल चुनाव हुए, कांग्रेस पार्टी ने 40 सीटें जीती, कितनी भारी बहुमत से यहाँ पर जीतती नजर आई। लेकिन यहाँ पर जो बवाल दिखाई दे रहा है वो बवाल है pratibha singh को लेकर। pratibha singh कौन? वीरभद्र की पत्नी, जो हमारे बीच में नहीं है अब, उनकी पत्नी। तो यहाँ पर प्रतिभा ने कहा था कि परिवार की विरासत को आगे बढ़ाना चाहिए, यहाँ पर मुझे और मेरे बेटे को मौका देना चाहिए। लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो पूरी तरीके से फाइनल हो चुका है कि sukhwinder sukhu को यहाँ पर मुख्यमंत्री बना दिया गया है, इस तरीके की बात सामने आई है। लेकिन अब यहाँ पर कुछ ऐसा कहा जा रहा है कि pratibha singh और राहुल गांधी, क्योंकि राहुल गांधी का फैसला, प्रियंका गांधी का फैसला, मल्लिकार्जुन खड़गे का फैसला और सोनिया गांधी का फैसला यहाँ पर बवाल मचाता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि कल भी कुछ तस्वीरें सामने आई थी, लगातार 3 से 4 दिन हो गए लगातार तस्वीरें सामने आई जिसमें pratibha singh के जो समर्थक है वो कहीं ना कहीं आक्रोश दिखाते नजर आ रहे हैं, लगातार यहाँ पर नारेबाजी करते नजर आ रहे हैं। क्योंकि अगर pratibha singh को मौका नहीं दिया गया था तो इस वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पर बगावती सुर अपनाए जा सकते हैं। आपको बता दें कि उन्होंने एक ट्वीट भी किया था, उन्होंने यहाँ पर बयानबाजी भी की थी और वो कहती नजर आई थी कि परिवार की विरासत को आगे बढ़ाना चाहिए। क्यों? क्योंकि वीरभद्र के नाम पर ही चुनाव लड़ा गया और इसलिए ही चुनाव जीते हैं। 6 बार वो मुख्यमंत्री रह चुके हैं, आज हमारे बीच में नहीं है, लेकिन pratibha singh का आक्रोश और उनके समर्थकों का आक्रोश लगातार देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर राहुल गांधी की अगर बात की जाए तो अपनी भारत जोड़ो यात्रा को बीच में रोककर वो एक बार फिर हिमाचल पहुंचे और हिमाचल में sukhwinder sukhu का साथ देते नजर आए, जिसकी वजह से pratibha singh का आक्रोश भी लगातार बढ़ता गया। और pratibha singh यहाँ तक कि उस बैठक में मौजूद थी, विधायक दल की बैठक में, जिस बैठक में sukhwinder sukhu का नाम आगे किया था मुख्यमंत्री पद के लिए। अब कुछ ना कुछ कयास ऐसे लगाए जा रहे हैं कि अगर pratibha singh कांग्रेस पार्टी को छोड़ती है और भाजपा में आ जाती है तो क्या यहाँ पर भाजपा को फायदा होता नजर आएगा? क्या समय से पहले यहाँ पर कांग्रेस पार्टी टूट जाएगी, क्या गिर जाएगी सरकार और भाजपा अपनी सरकार बनाती नजर आएगी? इस तरीके के कयास लगातार लग रहे हैं। लेकिन राहुल गांधी से पूरी तरीके से उम्मीद थी, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा जिस तरीके से वो कर रहे हैं तो लोग उनके साथ लगातार यहाँ पर जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन pratibha singh का गुस्सा सोनिया, राहुल, प्रियंका, मल्लिकार्जुन खड़गे पर लगातार फूटता नजर आ रहा है। तो आपकी क्या राय है कि क्या pratibha singh को मौका देना चाहिए था या फिर नहीं? अपनी राय जरूर रखिएगा और बाकी इसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।